नमस्कार दोस्तों, बहुत स्वागत है आपका हमारे Acharya jagendra Mishra में। सबसे पहले हम बात करते हैं आज के दैनिक पंचांग का। 21 मार्च 2020 शनिवार का दिन है। चैत्र कृष्ण पक्ष की द्वादशी तिथि है और नक्षत्र है धनिष्ठा। अभिजीत मुहूर्त ग्यारह बज के छत्तीस मिनट से लेकर बारह बज के चौबीस मिनट तक रहेगा। अब बात करते हैं आज के शुभ और अशुभ समय की। ग्यारह बज के छत्तीस मिनट से लेकर बारह बज के उनचास मिनट तक का शुभ समय और वहीं अशुभ समय छः बजकर एक मिनट से लेकर छः बज के उनचास मिनट तक का अशुभ समय रहेगा। अब बात करते हैं आज के गुड लक की। अगर मान लीजिए आपके घर में सास बहू का आए दिन झगड़ा होता रहता है, एक दूसरे का मान सम्मान नहीं करती, और अगर आपको लगता है कि एक दूसरे का मान सम्मान हो और सास बहू में झगड़े लड़ाई ना हो, विवाद ना हो, तो ऐसे में आपको एक उपाय करना है। आपको ग्यारह मंगलवार क्या करना है कि सुबह उठकर सूर्योदय से पहले आपको आटे से रोटी बनाना है और पहली रोटी सिर्फ एक रोटी बनाना है और उस एक रोटी को लाल गाय को खिला देना है। ये सास भी कर सकती हैं और बहू भी कर सकती हैं, लेकिन ध्यान रखें उस रोटी में नाम ज़रूर लिखें। अगर सास बना रही हैं तो बहू का नाम लिखें, बहू बना रही हैं तो सास का नाम लिखें। ऐसा अगर आप करती हैं तो आपको पाँचवें मंगलवार से ही चमत्कार देखने को मिलना शुरू हो जाएगा और सास बहू में प्रेम बढ़ेगा और जो नकारात्मक ऊर्जाएं हैं जो जिसके कारण विवाद होता है सास बहू में, वो भी पूरी तरह से खत्म हो जाएंगी और सकारात्मक ऊर्जा का वास हो जाएगा। अब बात करते हैं आज के राशिफल का। दोस्तों ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। दोस्तों कन्या राशि वालों के लिए आज हम बात करेंगे। कन्या राशि वालों के लिए यानी आज के दिन आपके लिए धन के वृद्धि के मामले में बहुत अच्छा रहने वाला है। फंसा हुआ रुका हुआ धन आपको वापस मिलने के योग बन रहा है। ये एक अद्भुत चमत्कार है। काफ़ी दिनों से जो आपका धन नहीं मिल रहा था, आपने जो उधार दिया था, जिसके बारे में आप काफ़ी परेशान रहते थे, वो धन आपको वापस मिलता नजर आ रहा है। ये तो आपके लिए बहुत ही अद्भुत चमत्कार जैसा है। और आप कोई भी निर्णय लें तो सोच समझ कर लें, बड़ों से यानी कि सलाह लेकर ही करें। आपकी ज़िंदगी आरामदायक गुजरेगी, लेकिन इतने भी आप गम यानी कि आरामदायक ज़िंदगी मत बिताइए जिससे आने वाले समय में आपको परेशानी मतलब मिल जाए। आप काम करिए, नहीं तो आपके स्वास्थ्य पर भी असर डाल सकता है। वैसे स्वास्थ्य ठीक रहेगा, लेकिन थोड़ी सी सर्दी जुकाम से आपको परेशानी हो सकती है। मानसिक टेंशन भी हो सकता है। और मानसिक टेंशन कैसे होगा, ये आपके फैमिली को लेकर हो सकता है, आपके परिवार में किसी के साथ विवाद भी हो सकता है। सो आप बेचैन भी रह सकते हैं, अपने आप को असुरक्षित महसूस करते हैं, लेकिन आप इस विवाद को सुलझाने की कोशिश करिए। अब बात करते हैं आपके सगे संबंधों को या आपके लव पार्टनर के बारे में। जैसे आपने जो आपके लव पार्टनर हैं, जो आपके वैवाहिक जीवन से पहले का जो आप सोच रहे हैं, जैसे कि जिनका विवाह नहीं हुआ है, उनके बारे में अगर आप सोच रहे हैं कि आपके साथ विवाह हो, तो ऐसे में एक दूसरे पर विश्वास बनाए रखना बहुत ज़रूरी है और बात करना बहुत ज़रूरी है। वैसे दोस्तों आपका शुभ अंक है सेवन यानी सात। और दोस्तों आज आपकी किस्मत सपोर्ट करेगी। आज बस आपको यानी कि अपने कर्म पर ध्यान देना है, अपने व्यवसाय पर ध्यान देना है। यानी आपके ऊपर पराक्रम है, आप बस काम करने की क्षमता को दिखाइए। आपकी मुलाकात एक अच्छे मित्र से हो सकती है, जो आपका वो मित्र आपके व्यवसाय को यानी कि मदद कर सकता है, आपको नया सुझाव दे सकता है। वो व्यक्ति प्रॉपर्टी वाला ही होगा, छोटा मोटा व्यक्ति से मुलाकात आपकी नहीं हो सकती और वो आपको काफ़ी सपोर्ट करेगा। आपसे ऊंचे पद वाला होगा, यानी काफ़ी धनवान भी हो सकता है जिससे मुलाकात हो सकती है और उसकी वजह से आपको धन में इजाफा होगा। ये भी एक अद्भुत चमत्कार है आपके लिए। व्यवसाय में तो आपको चार चांद लगा सकता है क्योंकि आपकी काफ़ी मदद करेगा। अब बात करते हैं स्टूडेंट की, तो ये दिन शानदार रहने वाला है। जितना आप मेहनत करेंगे आगे चल के बेनिफिट आपको होगा। आ, आज अगर आप कोई धार्मिक कार्य भी करते हैं या सोचते हैं तो आज आपके लिए बहुत अच्छा रहने वाला है। यात्रा पर भी जा सकते हैं। वैवाहिक जीवन यानी आप अपने पार्टनर के साथ कहीं घूमने फिरने भी जा सकते हैं। आज आपका यानी कि रंग है, यानी कन्या राशि वालों का रंग हरा है और आपका भाग्य साथ निभाएगा 86 परसेंट यानी कि छियासी परसेंट। तो दोस्तों जाते जाते वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और इसे शेयर करिए। जय शनिदेव।